मैं हाँ मोहम्मद रब्बानी ते तुसां देखदे पे यूट्यूब चैनल nika munda। तां अज काफ़ी ॾिहाड़ा बाद धुप निकली है ते बहुत ही अच्छा मौसम बना खड़ा है ते तकरीबन दस दिन के बाद ही सूरज निकला है और बहुत ही अच्छा मौसम बना हुआ है। थोड़ी थोड़ी हवा भी चल रही है। ये देख सकते हैं कैसा मौसम है, बहुत ही अच्छा मौसम है। मैं ये दरख्त के नीचे खड़ा हूँ क्योंकि धूप बहुत लग रही थी और मज़ा नहीं आ रहा था। तो अल्लाह के फजल करम से व्लॉग शुरू करते हैं और आज हम आपको बताएंगे कि सोलर सिस्टम की जो प्लेटें हैं वो कितने में आती हैं और क्या-क्या उसमें होता है, वो आप सबको दिखाते हैं। हमारे चैनल पर नया आया है तो प्लीज़ उससे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। चलो तो फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं और हम आपको दिखाते हैं कि सोलर सिस्टम की प्लेटें कितने में आती हैं और ये इसमें क्या क्या होता है। थइयाँ खड़ियाँ इस वजह तो ये थोड़ियाँ हैं, खिन वेंदियां बहुत ज़्यादा प्लेटां हैं, ये चौबी प्लेटां लगियां हुई हैं बोर ते। ਇਹਦੀ ਚਾਬੀ ਕਹਾਣੀ ਨੇ तो तुहानू मैं दिखावां हा, विच लिखा होया खतरा। तां ये तार शार ला के ते जित्थे खड़ा सकदे इतनी लंबी तार है, दूर अगर बोर होवे तां उत्थां भी वञ सकदी है तार। पहले भी शायद तुसां वीडियो मेरी ॾिठी होसी। बहुत वीआईपी निज़ाम बना हुआ है। और ये छड़ियाँ एक प्लेटां होंदियां ओह् नहीं, लेकिन नाले ट्राली बनी हुई है, ट्रैक्टर देख सकदे हो आगे लगा खड़ा है। ते ये तकरीबन तकरीबन दस एक लख रुपया लगा इन्हां ते सारियां ते, यानी कि ट्राली नाल बनी है। उस तो बाद मोटर भी वो भी मैं तुहानू दिखाना, मैं मोटर दिखाना वो भी देख गिनो। ये देखो 510 ट्रैक्टर आगे लगा हुआ है। अभी आप मोटर देख सकते हैं, ये देखिए मोटर, ये पाँच छः की मोटर है, बहुत ज़्यादा पानी देती है, बहुत अच्छी है यार। ये देख सकते हैं ये तारें अभी निकली हुई हैं, जब ये चलती हैं तो ऐसे लगा देते हैं, फिर ये स्टार्ट हो जाती है, उधर से बटन है वो दबाते हैं तो स्टार्ट हो जाती है।
ये रस्सी, ये तार इसलिए बंधी हुई है क्योंकि जब ये ट्राली के पीछे लगाते हैं तो फिर वो कहते हैं कि ऐसे हले ना और टूटे ना प्लेटें। अब मैं आपको ऊपर से भी दिखाता हूँ कि बहुत प्लेटें हैं यहाँ। ये आप देख सकते हैं, इधर दो हिस्से हैं और उधर तीन हिस्से हैं। ये देखें, इधर दो हिस्से हैं, एक नीचे है ऊपर है। फिर जब ये चलाते हैं तो फिर खोल देते हैं। और जो सबसे कीमती चीज़ होती है वो इसमें अगर इसकी चाबी हमारे पास नहीं है, मेरा भाई ले गया, अगर होती तो मैं आपको दिखाता। अगर ये चाबी होती तो यहाँ से स्टार्ट होती है मोटर। और ये देख सकते हैं कि इसलिए ये टाइट करते हैं, ये ये इसलिए टाइट करते हैं कि ताकि प्लेटें आगे पीछे ना हो, फिर इसका भी टूटने का ख़तरा बन जाता है। तो आप देख सकते हैं कि जिधर से भी ट्रैक्टर लगाओ लग सकता है। देखो ये इधर ही बना हुआ है ट्रैक्टर का, इधर से भी ट्रैक्टर लग सकता है। सोलर सिस्टम वालों ने बहुत ही अच्छा निज़ाम बनाया है। ये देख सकते हैं उनका नाम भी लिखा हुआ है, बरकत एंड इमरान सोलर मैकेनिक, ये उनका नंबर लिखा हुआ है। अगर किसी ने लेना हो तो इस पर राब्ता कर सकते हैं। ये देखें टायर भी इसके बहुत अच्छे हैं, देखें। और जब सब प्लेटों की तारें इकट्ठी होकर आती हैं तो इस बोर्ड में जाती हैं, यहाँ से वो इसको करंट देता है और इधर बटन है वो दबाते हैं, फिर बोर पर पहले वो करते हैं, फिट करते हैं, फिर यहाँ बटन लगाते हैं, फिर स्टार्ट हो जाती है और फिर चल जाती है। और सबसे बड़ी बात इसकी ये है कि जब सूरज बादल आ जाएं या छाँव आ जाए इन पर तो ये रुक जाती हैं, मतलब कि ख़राब नहीं होती, रुक जाती हैं। ये देख सकते हैं इधर बैरंग भी लगे हुए हैं, ये देखें। ये देख के जिनसे हमने लिए उनने उन्होंने कहा है कि एक आदमी आराम से इन प्लेटों पर जा सकता है, कुछ भी नहीं होता है, टूटती नहीं है। मजबूत प्लेटें बहुत अच्छी हैं। तकरीबन ये इक्कीस बाईस हज़ार की एक आई है। और ये ट्रैक्टर भी आप देख सकते हैं, इसके टायर भी नए हैं, दोनों टायर नए हैं और आगे वाले भी नए हैं। इसकी बैटरी भी अभी आई है, ये आई है तकरीबन पच्चीस हज़ार की बैटरी आई है। और इन्होंने ये लाइटें लगवाई हुई हैं नई, ये देखें। तकरीबन आप देख सकते हैं कि इस ट्रैक्टर पर सिर्फ टायर के अलावा मुझे नहीं लगता कि कुछ और लगा हुआ है, लेकिन तकरीबन इस पर पाँच लाख खर्चा हुआ है। ये टायर और बैटरी लगाई है, बाकी सलफ वगैरह सेट कराया है और ये शीशे लगवाए हैं। देख सकते हैं कितना ही प्यारा निज़ाम है। ये गन्नों के लिए इस्तेमाल होता है ट्रैक्टर, इसलिए उन्होंने ख़र्चा किया इतना। आज की वीडियो ते thank करीने एंड अगर आपको साडी वीडियो अच्छी लगी तो साडे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कराए। ते नेक्स्ट आने वाली वीडियो के लिए तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।